अगर आपको बनना है स्मार्ट शेफ, आप बिल्कुल सही जगह हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल वाला बटन दबा दीजिएगा और वीडियो को देखना मत भूलिएगा। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज मेरे साथ हैं आप और मेरे पास हैं ये टमाटोज़, और इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं different type of cuts of tomato. Tomato के अलग अलग प्रकार के कट्स हम लोग सीखेंगे। यहाँ लगभग 6 प्रकार के कट्स हैं जो कि मैं आपको आज सिखाने वाला हूँ। और अगर आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं या कुकिंग के लिए पैशनेट हैं तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में ज़रूर मालूम होना चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे जो मेरे पास टमाटो है ये है हाइब्रिड टमाटो। आपको हाइब्रिड की यही खासियत होती है कि इनका कलर इवन होता है और थोड़े से ये लंबे या आप अंडाकार साइज़ के बोल सकते हैं। तो हम लोग इन्हीं टमाटो का यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो सबसे पहला कट है वो है मेरे स्लाइसेस। और जब भी आप लोग वेजिटेबल यूज़ करें, चाहे टमाटो हो, पटेटो, कोई भी वेजिटेबल यूज़ करें, आप उनको धोएं ज़रूर और उसके बाद उन्हें सैनिटाइज भी ज़रूर करें। पहला कट है हमारा यहाँ पे स्लाइसेस, आपको ऊपर लिखा हुआ भी आ जाएगा स्लाइसेस। ये मेरे पास टमाटो है, यहाँ से मैं नाइफ़ भी मैंने पकड़ लिया है और आप मैं इसको थोड़ा सा और आगे लेके आऊँगा। यहाँ देखिए इसको, यहाँ से मैंने इसे काट के ये मैं इसे हटा दूँगा। ये मैंने इसे हटा दिया यहाँ से, और इसके बाद मैं हल्का हल्का करके इनको काटूंगा। तो ये मेरे रेडी हो गए स्लाइसेस। यहाँ पे मैं इन्हें रख देता हूँ और इन स्लाइसेस का प्रयोग हम लोग करते हैं सैलेड्स के अंदर। साथ साथ अगर आप थोड़े से और पतले करें तो आपके जो सैलेड्स की गार्निश की जो साइड हम लोग यूज़ करते हैं, साइड पे गार्निश करते हैं, वहाँ पे भी इनका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर इसकी थिकनेस की बात करूं तो ज़्यादा मोटे भी नहीं करने और बिल्कुल पतले भी नहीं करने हैं। इन स्लाइसेस को अगर आप ज़्यादा पतले करते हो तो आप यूज़ कर सकते हो अपने सैंडविचेस के अंदर। अब जो दूसरा कट मैं ले रहा हूँ वो है हमारे वेजेस। मेरे पास ये टमाटो है। वेजेस काटने के लिए मैं जो उसके नीचे वाला बॉटम का पार्ट है वो मैं हटा दूंगा नाइफ से। ये देखिए, ये नाइफ से मैंने हटा दिया, ये साइड में रख दिया मैंने। और अगर आप देखोगे मैं वेस्टेज इसको भी साइड में रखता जा रहा हूँ क्योंकि बाद में हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। अब इसको मैं ऐसे बैठा लूँगा और यहाँ से मैं इसके दो टुकड़े कर दूँगा। अब एक टुकड़े को मैं साइड में रख देता हूँ। अब इस टुकड़े को मैं इस प्रकार से पकड़ूंगा और ये क्योंकि मुझे लगता है इससे 3 पीस निकल जाने चाहिए तो मैं इससे 3 पीस निकालूंगा। एक प्रकार से मैं इसे तिरछा मैं यहाँ पे लूँगा, ऐसे और ऐसे, और आप देखेंगे ये 3 टुकड़े या 3 वेजेस, टमाटो वेजेस मेरे पास आ गए हैं। इन वेजेस का प्रयोग हम लोग करते हैं हमारे सैलेड्स के अंदर। सैलेड्स में जब भी हम लोग यूज़ करते हैं, जो हमारे ग्रीन सैलेड होते हैं वहाँ पे हम लोग इनका यूज़ करते हैं। तो ये हो गए हमारे वेजेस। तीसरा हम लोग बात करेंगे यहाँ पे ब्रुनवास की। ब्रुनवास मैं काटूंगा। ब्रुनवास एक फ्रेंच का शब्द होता है जिसका कि मतलब होता है चॉप करना।
अब जो मेरे पास ये टमाटर है इसको मैं लेता हूँ और इसके मैं पतले पतले यहाँ पे पहले मैं स्लाइसेस करूँगा इस तरीके से, बड़े ही आराम से हो जाता है। और फिर सेम इसी प्रकार से मैं इसे काट दूँगा। चलिए जी, ये आप देखेंगे बिल्कुल पतले पतले मेरे यहाँ डाइसेस हो गए हैं और ये है मेरे ब्रुनोआस। तो बड़ी ही अच्छी कटिंग हुई है। नाइफ भी आप देखेंगे मेरा बड़ा ज़ोरदार है। ब्रुनोआस के बाद हम लोग बात करेंगे टमाटो को डिसीड करने के लिए। टमाटो को डिसीड किस तरीके से करें। ये मेरे पास टमाटो है, अब मैं इसके दो पीस कर लेता हूँ। डिसीड का मतलब है मुझे इसके जो सीड है उनको रिमूव करना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता अपने किसी भी प्रोडक्ट के अंदर या पर्टिकुलर कोई प्रोडक्ट हम लोग बनाते हैं उसके अंदर सीड का इस्तेमाल हो। तो इस प्रकार से मैंने इसके जो स्लाइस करके ये जो नीचे का बॉटम हटा दिया है, वेजेस निकाल रही हैं। अब मैं यहाँ नाइफ़ को लूँगा और इस कोने से मैं स्टार्ट करूँगा और उसके बाद मैं इसे नीचे तक लेके जाऊँगा इस तरीके से। ये अब आप देखेंगे ये दोनों बिल्कुल अलग हो गए हैं, इसके जो बीज हैं अलग हो गए, इन्हें मैं रख लूँगा। हम लोग इनको ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं, सॉस में यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा हो गया डीसीडेड टमाटो, इसे मैं साइड में रख लेता हूँ। अब इसका प्रयोग हम लोग जूलियंस के लिए कर सकते हैं या अलग अलग प्रकार की कटिंग के लिए कर सकते हैं। और जो यहाँ पे जो नेक्स्ट कटिंग है वो है मेरी जूलियन ही है। मैं अब आपको टमाटो के जूलियंस काटने सिखाऊंगा। ये टमाटो वेज मैंने फिर से लिया है, फिर से मैं इसके जो डीसीड हटा दूंगा, इसकी सीड्स हटा दूंगा, इसको डिसीडेड कर दूंगा। अब ये मेरे पास टमाटो है। अब मैं इसको सीधा रख के यहाँ से फिर से इसको काटने की शुरुआत करता हूँ और लंबा लंबा मैं इसे काटूंगा। ये देखिए जी, थोड़ा सा I think knife में धार लगाने की ज़रूरत है। और ये आप देखेंगे मेरे जो टमाटो के जूलियंस हो गए हैं रेडी। अब इसके बाद जो सबसे लास्ट कट है वो ले रहा हूँ मैं टमाटो डाइसेस। अब मेरे पास ये टमाटो है, इसको मैं बीच से, अब चाहे तो इसका बॉटम भी हटा सकते हैं पहले, ये मैंने इसका बॉटम हटा लिया यहाँ पे। अब इस टमाटो को मैं इस प्रकार से लूँगा और जिस साइज़ का मुझे चाहिए, जिस साइज़ का मुझे डाइस चाहिए मैं वैसे काटूंगा। अब मेरे पास ये है, मैं इसे यहाँ से ये देखिए, ये मैंने इसके यहाँ पे जो मेरे डाइस को रेडी कर दिया है, इसे मैं यहाँ पे रख दूँगा। बाकी ये सब मेरी वेस्टेजेस बची है। अब यहाँ देखेंगे हमारे पास अलग अलग प्रकार के कट है, हमारे पास स्लाइसेस हैं। स्लाइसेस का प्रयोग हम लोग सैलड्स के अंदर कर सकते हैं और ज़्यादा पतले थिन मैं कर दूँ तो मैं सैंडविच के अंदर कर सकता हूँ।
ये मेरे पास वेजेस हैं, tomato wedges. Tomato wedges का यूज़ मैं करता हूँ हमारे सैलड्स के अंदर, ग्रीन सैलड्स के अंदर। ये मेरे हैं चॉप टमाटोज़, इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं इंडियन ग्रेवी के अंदर। सेम यही हम चाहें तो विदाउट सीड के भी हम लोग काट सकते हैं, डिपेंड करता है हम लोग किस प्रकार की कुकिंग कर रहे हैं। जैसे कि अगर हम लोग कॉन्टिनेंटल कुजिन की बात करें तो वहाँ हम लोग थोड़े जो बीज हैं वो हटा देते हैं, इंडियन कुकिंग में हमारे बीज चलते हैं। इसके बाद ये टमाटो डिसीडेड टमाटो है, इसका मतलब है कि हमने जो टमाटो की जो सीड है उन्हें निकाल दिया है। इसके बाद इस टमाटो को हम लोग चाहे डाइस काट सकते हैं, जूलियन काट सकते हैं, चॉप कर सकते हैं, जैसे भी आपकी इच्छा हो। और सबसे सेकंड लास्ट मेरे पास यहाँ है मेरे जूलियंस। इन जूलियंस का प्रयोग हम लोग खासकर अपनी खाने की गार्निशेस के लिए करते हैं। और सबसे लास्ट मेरे पास है यहाँ है ये डाइस टमाटो, इनका प्रयोग हम लोग करते हैं हमारे सैलड्स के अंदर, जैसे टॉस सैलड हमारा होता है या किसी प्रकार की स्पेशल डिशेस के अंदर, जैसे कि हम रतातुई बनाते हैं कॉन्टिनेंटल में, वहाँ हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। आज मैंने आपके सामने आपको सिखाया कई सारे कट्स के नाम, कट्स जो कि मैंने सिर्फ टमाटो के लिए अप्लाई किए थे। बाकी अलग अलग वेजिटेबल्स के अलग अलग कट्स भी हो सकते हैं। अभी जैसे अगर मैं बोलता हूँ कि भाई मुझे ऑरेंज का वेजेस निकालने हैं या लेमन के वेजेस निकालने हैं तो मैं निकाल सकता हूँ। तो आपको भी इसी प्रकार से अलग अलग कट्स आपको पता होने चाहिए, जो किताबों में हमारे लिखे हैं, ब्रुनवास हो गया, मैसिडोन हो गया, वो तो चीज़ें अलग हैं, पर प्रैक्टिकली जब आप होटल में जाते हो तो यही सारी चीज़ें आपके काम आती हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है और बनना है स्मार्ट शेफ तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर करना होगा और वीडियो को ज़रूर शेयर करना होगा ताकि बाकी लोगों के पास भी नॉलेज पहुँच पाए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।